इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Meritopen Injection एक एंटीबायोटिक है जिसका उपयोग त्वचा, फेफड़े, पेट, मूत्रपथ, रक्त और मस्तिष्क यानी कि जैसे मेनिंजाइटिस के गंभीर संक्रमणों के इलाज के लिए किया जाता है। यह उन बैक्टीरिया को मारकर काम करता है जो इन समस्याओं का कारण बनते हैं। हालांकि यह वायरल संक्रमण का इलाज नहीं करेगा। Meritopen Injection आमतौर पर अस्पताल में भर्ती गंभीर रूप से बीमार मरीजों के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। यह दवा एक डॉक्टर या नर्स की देखरेख में ड्रिप, इन्फ्यूजन या नस में सीधे इंजेक्शन द्वारा दी जाती है। खुराक इस बात पर निर्भर करेगा कि आपको किस प्रकार का संक्रमण है, यह शरीर में कहाँ है और यह कितना गंभीर है। जब तक आपको निर्धारित किया गया है तब तक आपको इंजेक्शन लेते रहना चाहिए, भले ही आपके लक्षणों में जल्दी सुधार हो। यदि आप इसे बहुत जल्दी लेना बंद कर देते हैं तो संक्रमण वापस आ सकता है या खराब हो सकता है। कुछ लोगों को सिरदर्द, मतली, कब्ज, दस्त, अनीमिया, उल्टी और दाने जैसे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। ये दुष्प्रभाव आमतौर पर अस्थायी होते हैं और जैसे ही आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है वैसे ही चले जाते हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं। इस दवा के साथ इलाज शुरू करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको मिर्गी यानी कि दौरे, लीवर या किडनी की समस्या है या यदि आपको किसी एंटीबायोटिक से एलर्जी है। इसका उपयोग करते समय आपको अपने रक्त कोशिकाओं की संख्या और गुर्दे के कार्य की निगरानी के लिए रक्त परीक्षण की सलाह दी जा सकती है। यदि डॉक्टर द्वारा निर्धारित किया गया हो तो यह दवा आमतौर पर गर्भावस्था और स्तनपान में उपयोग करने के लिए सुरक्षित मानी जाती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।